Hello and welcome back guys to the another video of Mission90% Class 10। तो इस वीडियो में हम करने वाले हैं वर्क एनर्जी पावर। पिछले दो वीडियोस में हमने फोर्स का चैप्टर कंप्लीट कर दिया था, चैप्टर नंबर 1 था, फिजिक्स सीरीज स्टार्ट कर दी थी। तो अब हम वर्क एनर्जी पावर करने वाले हैं। इस चैप्टर के भी दो पार्ट्स होंगे, लेकिन पहली वीडियो की तरह सेकंड पार्ट की टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। उसका लिंक कहाँ से मिलेगा वगैरह, क्योंकि कमेंट में आपको पूरी की पूरी फिजिक्स सीरीज़ की प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। सभी चैप्टर लाइन वाइज ऑर्डर में सभी वहाँ मिल जाएंगे। और जो मैं एक कैंपेन की बात कर रहा था, फर्स्ट चैप्टर में भी की थी, एक महीने का कैंपेन होगा, तो मैं आपको बता देता हूँ क्या है वो। हर दो सब्सक्राइब पर एक पेड़ लगाया जाएगा, एक सोशल कैंपेन है ये, ठीक है। तो इस वीडियो से पर्टिकुलर इस वीडियो और इस वीडियो का एक सेकंड पार्ट है जो हमारा वर्क एनर्जी और पावर चैप्टर का, उसमें से जितने भी हमें सब्सक्राइबर्स इस मंथ के अंदर मिलेंगे वह उनको कैलकुलेट करके एक पेड़ लगाया जाएगा और उसका रिजल्ट, इस कैंपेन का रिजल्ट आप यहाँ चेक कर सकते हो। यहाँ पर मैं स्टोरी डाल दूंगा, अपडेट आपको कर दूंगा, तो make sure you follow here also. तो चलिए अब बिना टाइम वेस्ट करे वर्क एनर्जी और पावर को शुरू करते हैं। पहले ये बता दूँ करेंगे क्या, सिलेबस आपको पता होना चाहिए क्या है हमारा। देखो वर्क एनर्जी पावर इन तीनों टॉपिक्स को अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। इस वीडियो में हम वर्क और पावर पढ़ेंगे और अगली वीडियो जिसका सेकंड पार्ट है, सेकंड और आखिरी पार्ट, ठीक है, इसका लास्ट है, बस दो ही पार्ट्स में होगी ये वीडियो, उसमें हम एनर्जी और थ्योरम्स वगैरह जितनी भी स्पेशल केसेस या रिलेशंस हैं वो सब उसमें पढ़ेंगे। तो जल्दी से वर्क कर लेते हैं। इसके चार पॉइंट्स हैं वर्क के आपको सिर्फ, उसके बाद एक्सप्रेशन वगैरह अलग से पढ़ेंगे, ठीक है, बताऊंगा सब। तो फर्स्ट पॉइंट है जो हमारा वो क्या है, ये रहा, it is a scalar quantity. सबसे पहले हम क्वांटिटी की बात करते हैं, किसी भी चीज़ की हो, चाहे वर्क की, एनर्जी की, पावर की, फोर्स की भी की थी हमने। मेक श्योर आपने वो वीडियो चेकआउट करी हो यार, दोनों बहुत आसानी से पढ़ाया है, एक घंटे की हैं वो दोनों मिलाकर, ठीक है, थर्टी थर्टी मिनट्स की हैं। ये भी अप्रॉक्सीमेट थर्टी थर्टी मिनट्स की ही होंगी दोनों वीडियोस। ये मत सोचना कि छोटी वीडियोस हैं तो सिलेबस कम होगा, नहीं, सभी पॉइंट टू पॉइंट अच्छे से करवाऊंगा, कुछ भी नहीं छोड़ेंगे हम, ठीक है। तो वापिस आते हैं हम हमारे फर्स्ट पॉइंट पर। क्वान्टिटी क्या है, स्केलर क्वान्टिटी है। यार देखो दो क्वांटिटीज़ होती हैं हमारे पास, एक होती है हमारी स्केलर और दूसरी हमारे पास वेक्टर होती है। आपको ये तो पता होगा स्केलर वेक्टर होते क्या हैं, ठीक है, फोर्स वाले चैप्टर में मैंने बता भी दिया था वैसे। तो स्केलर होता है अकेला मैग्नीट्यूड किसी भी क्वांटिटी का, और वेक्टर होता है हमारा यहाँ पर मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन, दोनों चीज़ें आ जाती हैं। तो वर्क हम करते हैं उसमें अकेला हमारे पास मैग्नीट्यूड होता है, क्योंकि वो क्या है, अब यहाँ से हमने देख ही लिया, it is a scalar quantity. और ऐसा यूनिट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, चाहे वो किसी भी क्वांटिटी का हो, फोर्स का हो, मोमेंटम का हो गया, वर्क एनर्जी, जितने भी होते हैं, इसमें हम तीन चीज़ें बेसिकली फोकस करेंगे, वर्क एनर्जी और पावर। और ऐसा यूनिट जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं अभी कह रहा हूँ, याद कर लेना हर क्वान्टिटी की और उनकी सिंबल्स वगैरह यूनिट्स बताऊंगा आगे, ठीक है। तो ऐसा यूनिट हमारे पास जूल है किसकी, वर्क की, ठीक है। इसका वैसे फॉर्मूला भी होगा, आप बताऊंगा यार, टेंशन नहीं लेनी बस, ठीक है। सेकंड पॉइंट पर आ जाते हैं हम जल्दी से। जो सेकंड पॉइंट है हमारा, डेफिनेशन है वर्क की, ठीक है। तो हम जो हमारा सेकंड पॉइंट है वो है डेफिनेशन ऑफ वर्क, क्योंकि इतनी देर से कर रहे हैं हम क्वांटिटी जूल वगैरह सब, तो इसकी आपको डेफिनेशन तो पता होनी चाहिए ना, तभी फ़ायदा है इसको करने का। तो देखो यार, work is said to be done only when the force applied on the body makes the body move. अब इसका मतलब क्या है, देखो सिंपल तरीके में बताऊंगा आपको। तो मान लो यार ये आपके पास एक बॉक्स पड़ा है, ठीक है। अब आपको इस बॉक्स को मूव करना है, आप इसका धक्का तो लगा रहे हो इस पर काफ़ी देर से। मान लो अगर आप यहाँ से इसको पुश कर रहे हो, ये बन गए हम, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप इसको पुश कर रहे हो और ये हिल रहा नहीं, क्या यहाँ पर वर्क हो रहा है? नहीं हो रहा। लेकिन वहीं पर अगर आपको इसको पुश करते करते यहाँ तक ले जाओ तो यहाँ पर हम क्या कहेंगे कि ये जो बॉक्स है, ये जो बॉडी है हमारी, ये मूव कर रही है। इसको हम कहेंगे कि यहाँ पर वर्क अप्लाई हो रहा है। यही इस डेफिनेशन में लिखा है, वर्क हो रहा है कि जब force applied on the body makes the body move, जब यह ये फोर्स इस बॉडी को मूव करवाएगी तब जाकर हम कहेंगे कि वर्क हो रहा है। आई होप आपको ये डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। चलो अब थर्ड पॉइंट पे चलते हैं, इसकी एग्जाम्पल है यार, ठीक है। तो ये रही हमारी जो एग्जाम्पल है कि a man pushing a car. बहुत सारी एग्जाम्पल है, कुछ भी लिख लो, ठीक है। चाहे आप लिख सकते हो हॉर्स, ठीक है, पुलिंग अ कार्ट, ठीक है, बैलगाड़ी, वो भी आप एग्जाम्पल दे सकते हो। बहुत सारी एग्जाम्पल्स हैं, कुछ भी मूव होता दिखे और उस पर कोई फोर्स लग रही हो तो आप कह सकते हो कि वहाँ पर कोई ना कोई वर्क हो रहा है। अब जो हमारा फोर्थ पॉइंट है उसको थोड़ा इधर लिखेंगे, ठीक है। सबसे ज़्यादा इन चारों में से यही इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इसमें हम करने वाले हैं वर्क की डिपेंडेंस, कि वर्क जो हम कर रहे हैं किसी बॉडी पर वो किस किस बातों पे डिपेंड करता है, और इसी में से हमें फॉर्मूला भी वर्क का मिल जाएगा। तो देखो यार, पहला पॉइंट है magnitude and direction of force. अब आपको ये स्केलर क्वांटिटी दी तो यहाँ पर अकेला मैग्नीट्यूड होना चाहिए था, लेकिन ध्यान से देखो यहाँ फोर्स की बात हो रही है, वर्क की नहीं, ठीक है। तो देखो फोर्स कितनी लग रही है और किस डायरेक्शन में लग रही है, उन दोनों बातों पर डिपेंड करेगा कि वर्क कितना हो रहा है। और जो सेकंड पॉइंट है वो है डिस्प्लेसमेंट, कि कितना मूव हुआ, ये भी तो पता होना चाहिए कि ये 10 मीटर मूव हो गया हमारा, 20 मीटर हो गया, कितना हुआ है, ये सब हमें अगर पता हो तो, और अगर ये चीज़ें चेंज होती हैं तो हमारा वर्क भी चेंज हो जाएगा। इसीलिए जो हमारा वर्क है वो किस पर डिपेंड करेगा, magnitude and direction of force और डिस्प्लेसमेंट पर। अब यहाँ से हमें फॉर्मूला का क्या पता चल रहा है, देखो यार डायरेक्ट बताऊंगा आपको एक्सप्रेशन ऑफ वर्क में, डायरेक्ट यहीं से फॉर्मूला आपका बन जाएगा। कैसे, अभी बताता हूँ। तो देखो यार जो हमारा फॉर्मूला है वो है work is equal to फोर्स का वेक्टर इनटू डिस्प्लेसमेंट, यानी कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का प्रोडक्ट क्या कहलाएगा हमारा, वर्क। ठीक है, work equals to force into displacement. अब देखो यार, अब ये चीज़ें हम एक्सप्रेशन ऑफ वर्क निकाल रहे हैं तो हमें फोर्स का फॉर्मूला बनाना पड़ेगा। अब यहाँ पर डॉट प्रोडक्ट लिया है, आप यहाँ पर देख सकते हो, मतलब अगर इसको हम सिंप्लीफाई करें तो हमारा आएगा work is equal to force into displacement. अब यहाँ पर एरो का काम आएगा, ठीक है, एरो को हटाकर आप क्या लिख सकते हो, force into displacement cos theta. ठीक है, तो यहाँ पर ये बेसिकली हम ये प्रूव करेंगे। अब कैसे करेंगे, देखो यार दो तरह से हम प्रूव कर सकते हैं, यहाँ पर दोनों हमने लगाए हुए हैं। तो जो हमारा फर्स्ट है पार्ट, उसमें हम क्या करेंगे, by finding the component of displacement along the force, यानी कि हम डिस्प्लेसमेंट के इसके कंपोनेंट को फाइंड करेंगे, और सेकंड पार्ट में हम फोर्स के कंपोनेंट को फाइंड करेंगे अलॉन्ग विद डिस्प्लेसमेंट। यहाँ से अभी कुछ समझ में नहीं आ रहा होगा, डायग्राम से आएगा अच्छे से, फिर हम एक्सप्रेशन करेंगे। तो जल्दी से हम अब डायग्राम बना लेते हैं। ये रही हमारे पास डायग्राम्स। अब थोड़ा जूम करके एक एक को समझते हैं, कंफ्यूज ना हो इसीलिए, ठीक है। तो देखो यार, हमारे पास अब फर्स्ट डायग्राम आ चुकी है, थोड़ा पेज को ऐसे कर लो, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है by finding the component of displacement along the force. सबसे पहले तो ये नोट कर लेना, डिस्प्लेसमेंट को हम एस से डिनोट करूँगा मैं इसमें वीडियो में, ठीक है। तो देखो यार, यहाँ पर एक बॉक्स पड़ा है, ढलान है हमारे पास, ये ज़मीन है, यहाँ पर ये ढलान है, ऊपर एक बॉक्स पड़ा है हमारे पास, वो नीचे आएगा यार, फिसलेगा, ठीक है, ऑब्वियसली बात है। तो देखो यार, यहाँ पर मान लो ये ढलान है एंगल थीटा पे, सब कुछ सपोज करके चलेंगे तो सबसे पहले पॉइंट्स को नाम दे देते हैं। तो मान लो ये बी सी है, ठीक है, और यहाँ पर इस बॉक्स की ये इनिशियल पोजीशन है, ये फाइनल है मान लो, ठीक है। अब क्या हुआ यहाँ पर, देखो जब ये यहाँ पे खड़ा था तो ऑफकोर्स यहाँ पर कुछ फोर्स लग रही होगी तभी यहाँ पर ये खड़ा है, ठीक है, और जब ये नीचे आया तब भी यहाँ पर कुछ इस तरह से फोर्स लग रही होगी, ठीक है। ये तो देखो यार ऑब्वियस ही बात है। इस पॉइंट को ए बी को क्या मानेंगे, एस कॉस थीटा, ठीक है। आई होप आपको दिख रहा होगा ये एस कॉस थीटा, यहाँ पर क्योंकि एंगल हमारा थीटा है इसलिए हमने ये कॉस थीटा लिया, और एस हमारा डिस्प्लेसमेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है। फोर्स हमारी लगी रही है यार देखो, ठीक है। अब इसमें कुछ नहीं बचा यार करने के लिए, वैसे एक्सप्रेशन हमारा बिल्कुल सिंपल हो चुका है। कैसे, अब देखो वर्क डन कितना हुआ हमारा, फोर्स इनटू ये ए बी, यही तो हो गया, क्योंकि वर्क कितना हुआ, फोर्स कितनी लग रही है और डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, इन्हीं दोनों बातों पे डिपेंड करता है, यही हमारे फॉर्मूला में आ चुके हैं अब, ठीक है। लेकिन अब आपका अगर ये क्वेश्चन है कि हमने ए बी को एस कॉस थीटा क्यों लिया, ये भी क्वेश्चन आएगा कि ए बी को ही क्यों लिया, ये मैं आगे बताऊंगा, क्योंकि यहाँ से तो ये बन ही गया, देखो force into S cos theta, और यही हमने बनाना था एफ एस कॉस थीटा, ये तो बनाना था, ठीक है। लेकिन अब ये एस कॉस थीटा कैसे आया, देखो यार कॉस थीटा का हमारा फॉर्मूला क्या होगा, बेस अपॉन ये यहाँ पर ए बी हमारा बेस होगा, ठीक है, base upon hypotenuse A C, ठीक है। तो अब देखो ए बी तो हमारा ए बी ही रहेगा, ए सी को हम एस से रिप्रेजेंट कर सकते हैं डिस्प्लेसमेंट, जी बिल्कुल कर सकते हैं क्योंकि ये तो एक कंपोनेंट है, डिस्प्लेसमेंट तो यही है ना, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस सीधा, ये तो नीचे हमारा कंपोनेंट है डिस्प्लेसमेंट का, इसीलिए ए बी बाय एस हमारा आ गया। अब इसको हम लिख सकते हैं, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, क्या हम ये कह सकते हैं कि जो हमारा ए बी है वो इक्वल है एस कॉस थीटा के, इसको अगर छोड़ दें तो कॉस थीटा एस इधर आ गया, बस सिंपल है, ठीक है। A B is equal to S cos theta, और यहीं से यही चीज़ हमने इसमें यूज़ की और हमारे पास एक्सप्रेशन आ गया बिल्कुल सिंपल, ठीक है। अब दूसरी डायग्राम की by finding the component of force, अब ये कैसे करेंगे, तो देखो यार डिस्प्लेसमेंट होगी, ठीक है, और यहाँ पर पॉइंट्स का नाम देना यार सबसे इंपॉर्टेंट है, ए बी और सी, यहीं से हमारे एक्सप्रेशंस बनते हैं सब, ठीक है। और यहाँ पर फोर्स लग रही है, बिल्कुल सेम है जैसे हमने पहले किया था वही सब इसमें आ रहा है। तो एंगल इसमें उल्टा बनेगा, क्यों बनेगा बताऊंगा आगे। तो डायग्राम देख लो पहले कैसे है। तो यहाँ से मान लो एक इस तरह से हम एक डायरेक्ट स्ट्रेट लाइन पॉइंट लेंगे और इसको 90 डिग्री का मान लो, ठीक है, और पॉइंट्स को बस नाम दे दो रैंडमली, पी दे दिया, इसको दे दिया एन, कुछ भी दे सकते हो यार आप, अब मर्जी है हमारी, ठीक है। कंपोनेंट बना लो। अब देखो यार यहाँ पे तो फोर्स लग रही है सीधा दो, तो नीचे कौन सा कंपोनेंट आएगा, F cos theta, F cos theta ही तो आएगा। कैसे आया, उधर करवाया था इधर भी करवा दूंगा, ठीक है, दिक्कत नहीं लेनी उसकी। तो देखो हम क्या ये कह सकते हैं इस डायग्राम से, वर्क डन है जो हमारा डब्ल्यू, वो क्या इक्वल है N A into N C, N A into N C, क्यों यही तो वर्क हो रहा है, यही ये बॉक्स नीचे तो आएगा, ठीक है। तो N A into N C आ गया। अब एन सी को हम एस से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो क्या हम एन ए एस, ये देखो एन सी, इस सारे को किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये डिस्प्लेसमेंट है हमारी, ठीक है, एस से। तो यहाँ पर हम एन ए इंटू एस लिख देंगे। और अब यहाँ पर क्या आएगा, एन ए की हम फॉर्म बनाएंगे कैसे, क्या हम एन ए को पी ए कॉस थीटा, क्या हम ऐसे लिख सकते हैं? आप कहोगे यार मज़ा नहीं आया, ठीक है। ध्यान से देखो, ये पी ए है, यहाँ पर कॉस थीटा लगा दिया, पी ए हमारा एफ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप पी ए और ए क्या है हमारा, एफ ही तो है, यहीं पर ये लाइन लगाई थी यहाँ पर, ठीक है। तो वही हम यहाँ पर लिख रहे हैं कि एन ए ही हमारा क्या आएगा, एन ए हमारा है एफ कॉस थीटा। यार या इसको रट भी लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, अगर ये समझ में ना आए तो इसको रट लेना आसान है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखो यार, सारा तो हो गया सॉल्व, अब तो कुछ भी नहीं बचा। यहाँ पर आएगा एफ कॉस थीटा इंटू में एस, और यहाँ पर हमारा आ गया एफ एस कॉस थीटा। इन्हीं को रीअरेंज कर दिया, बस यही चीज़ है, दोनों में सेम ही आ रही है हमारी। यहाँ पर भी एफ कॉस थीटा थी और यहाँ पर भी हमारी एफ कॉस थीटा थी। ये छोटा सा एक्सप्रेशन था, इतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है यार ये, ठीक है, इंपॉर्टेंट इतना नहीं है, लेकिन पता होना चाहिए आपको यार, बेसिक्स तो क्लियर होने चाहिए ही। एक्सप्रेशन आपका हो गया है वर्क का। अब एक इंपॉर्टेंट नोट करवाऊंगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान से देखना। ये रहा आपकी स्क्रीन के ऊपर कि सिंस यार देखो, इसको पढ़ने से पहले मैं आपको ना कुछ नॉलेज बताता हूँ, इसी में से बता देता हूँ। चलो तो देखो यार, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्वांटिटीज़ हैं, ये आपको पता है, मैं ये मान के चल रहा हूँ। देखो फोर्स का मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में करवाया ही है, और डिस्प्लेसमेंट यार देखो डिस्टेंस है, उसमें डायरेक्शन डाल दो तो आपका क्या बनेगा, डिस्प्लेसमेंट ही बन जाता है, ठीक है। तो वेक्टर क्वांटिटीज़ हैं दोनों बस। और वर्क का आपको पता है स्केलर क्वांटिटी है हमारी, ठीक है। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि दो वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट है हमारा एक स्केलर प्रोडक्ट, ये हम आराम से कह सकते हैं। स्केलर प्रोडक्ट मतलब स्केलर क्वांटिटी ही लगा लो, ठीक है। दो वेक्टर क्वांटिटीज़ का प्रोडक्ट करके हमें एक स्केलर क्वांटिटी मिल रही है, जी बिल्कुल मिल रही है। तो हम इनको देखो यार, पीछे हमने करा था कॉस थीटा से रिप्रेजेंट करते हैं, तो अगर किसी भी स्केलर क्वांटिटी को, ये आपको मैं ईजी वे में बता रहा हूँ क्योंकि अभी आप डॉट प्रोडक्ट और वेक्टर प्रोडक्ट पढ़ने बैठोगे, डॉट डॉट और स्केलर वगैरह बहुत टाइम लग जाएगा। डॉट प्रोडक्ट को स्केलर प्रोडक्ट भी कहते हैं, ये इसका अलग नाम है बस। और अगर आपको कहीं पर भी दो वेक्टर क्वांटिटीज़ के आगे एक कॉस थीटा देखने को मिल जाए, यानी कि हमें पता है कि ये क्वांटिटी इस तरह से रिप्रेजेंट होती है और ये क्वांटिटी कुछ इस तरह से भी हमने रिप्रेजेंट की थी, पहले हमने दो एक्सप्रेशन देखे थे वर्क के, उसमें ये इस तरह से थी। अगर आपको ये दोनों चीज़ें देखने को मिल रही हैं तो मान लो कि डॉट प्रोडक्ट है हमारा, ठीक है, इसीलिए हम बीच में डॉट लगाते हैं। अगर हम यहाँ पर साइन थीटा लेते, मान लो, वैसे हम ले नहीं सकते साइन थीटा, तो हम क्या कहते, अगर यहाँ पर साइन थीटा यूज़ होता हमारा तो हम यहाँ पर क्रॉस प्रोडक्ट यूज़ करते, लेकिन हमारा कॉस थीटा है तो डॉट प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं बस। ये याद रख लो, कॉस के लिए डॉट होता है, कॉस डॉट बस, ठीक है। ये था हमारा एक छोटा सा नोट। और कैंपेन यार कर लिया होगा अभी तक तो पार्टिसिपेट कैंपेन में यार, इतना तो भरोसा करना चाहिए। अब छोड़ो इसको, सब छोड़ दो, स्पेशल केसेस पे आओ। स्पेशल केसेस यार बहुत, यार सभी बातों के लिए मैं आपको, आपको ऐसा लग रहा होगा कि सभी बातों को बहुत इंपॉर्टेंट कह रहा है, लेकिन है तो हैं यार स्पेशल केसेस तो बहुत ज़्यादा। अब क्यों हैं, अब देखो यार इसके तीन केसेस हैं स्पेशल, तीन स्पेशल केसेस हैं, जिनमें से हमारा फर्स्ट है कि if the displacement is in the direction of force. अब देखो यार इसमें मैं दो बातें आपको बता दूं पहले इनको करने से। मैं सिंबल यूज़ इसलिए कर रहा हूँ ये एस डिस्प्लेसमेंट के लिए, डिस्प्लेसमेंट लंबा है इसको शॉर्ट में लिख लूँगा, ये आपको नहीं सोचना यार, ये मैं कर भी नहीं रहा, ये इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको ये याद हो जाए अच्छे से कि एस कहीं पर भी एस लिखा जाए तो वो डिस्प्लेसमेंट के लिए है, बस क्लियर होना चाहिए, दिमाग में फटाक से आना चाहिए, सोचना ना पड़े बस ये इसलिए, ठीक है।
दूसरी बात, हम क्या करेंगे स्पेशल केसेस में, कॉस थीटा की वैल्यू निकाल रहे होंगे बेसिकली फॉर्मूला से, ठीक है। तो अब देखो हम कह रहे हैं कि डिस्प्लेसमेंट और फोर्स दोनों एक ही डायरेक्शन में हैं। अब क्या मैं इसको ऐसे कह सकता हूँ कि मान लो इस तरह से फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक ही डायरेक्शन में लग रहे हैं, तो इनका एंगल क्या होगा मुझे ये बताओ। थीटा इनमें क्या होगा, अगर दोनों हैं तो जीरो ही होगा यार, एक ही डायरेक्शन में तो है, तो थीटा हमारा सिंपली जीरो आ गया, इसमें कोई सोचने की जरूरत नहीं थी वैसे। तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, कॉस जीरो कितना होता है, कॉस जीरो डिग्री वन होता है ना, कॉस जीरो हमारा वन के इक्वल होता है। अगर हमें ये पता है तो हम जैसे वैल्यू पुट करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, work is equal to force into displacement. Vector use नहीं कर रहा, आप कहोगे क्रॉस प्रोडक्ट, नहीं, क्रॉस प्रोडक्ट तब कहेंगे अगर ऊपर वेक्टर हो, इसमें वेक्टर नहीं है इसलिए इसका मतलब सीधा मल्टीप्लाई ही है। तो वर्क को हम फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट से रिप्रेजेंट करेंगे जब थीटा जीरो आ गया, क्योंकि कॉस जीरो वन ही होता है और वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेम ही रहेगा। ये था हमारा छोटा सा फर्स्ट केस। अब हमारा सेकंड केस क्या बनता है, इसी में से बनेगा। कैसे बनेगा, बस यहाँ पर हमारा थीटा की वैल्यू यहाँ पर लिख देता हूँ, थीटा की वैल्यू अगर 90 डिग्री हो जाए, अब इसका मतलब क्या है कि मान लो डिस्प्लेसमेंट तो इस तरह से है और हमारा जो फोर्स है इस तरह से लग रहा है, ठीक है, ये ऊपर को फोर्स हो डिस्प्लेसमेंट है, जो कॉस 90 डिग्री हो बेसिकली, तो हमारा वर्क डन जीरो हो जाता है। अब क्यों, क्योंकि हमारा कॉस 90 कितना होता है, जीरो, और जीरो के साथ किसी को भी मल्टीप्लाई करो तो जीरो ही आ जाता है। अब इसको कैसे आ सकता है ये कि if the displacement is normal to the direction of force, ठीक है। थर्ड केस है जो हमारा बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा आसान है, सब कुछ बहुत आसान चल रहा है कि अगर ऑपोजिट डायरेक्शन में हो कि डिस्प्लेसमेंट तो हो इस तरह से मान लो, और डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट इस तरह से या फोर्स इस तरह से हो, अब क्या कहोगे, क्या एंगल जीरो है? नहीं है, थीटा हमारा 180 डिग्री का होगा। ध्यान से देखो, डी है अगर आपके पास, चेक कर लेना, ठीक है। तो देखो फोर्स इस तरफ से है, डिस्प्लेसमेंट इस तरफ से है, तो हमारा जो एंगल कुछ इस तरह से नहीं बनेगा ये, ठीक है, 180 डिग्री का हो गया एंगल। और अगर कॉस 180 की वैल्यू, यार ये याद रख लेना, कॉस 180 डिग्री की वैल्यू माइनस वन होती है, और अगर माइनस वन को अगर हम करें मल्टीप्लाई एफ इंटू एस से तो वो माइनस एफ एस बन जाएगा, एफ इंटू एस कह लो, एक ही बात है। तो वर्क हमारा नेगेटिव में आ गया, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आ जाता है, define define one joule of work. अब देखो आप कहोगे इसमें से करवाया नहीं, जी बिल्कुल नहीं करवाया, लेकिन ये समझाने का क्वेश्चन नहीं है, आप डेफिनेशन देखोगे अपने आप समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये छोटी सी चीज़ जो मैंने आपको दी, आई होप आप कर लोगे। आप करेंगे relation between joule and erg. अब ये ऐसी चीज़ है ना, आप कहोगे thank you Mission90Class10, क्यों? अब देखो ध्यान से, हमें पता है एक जूल यहीं से आ जाएगा इसका आंसर, वैसे इसका आंसर आपको यहीं से मिल जाएगा एक तरह से, ठीक है, यहीं से मिलेगा। एक जूल हमारा, जूल को वैसे जे से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वन जे भी लिख सकता था मैं अकेला, ठीक है। क्या हम इसको कह सकते हैं न्यूटन मीटर में? आपको पता है कि जूल को न्यूटन मीटर में, फर्स्ट चैप्टर की अगर आपने वीडियो देखी हुई है तो आप इससे एग्री करोगे पॉइंट से, न्यूटन मीटर, एक न्यूटन और एक मीटर में एक जूल। आप कह सकते हो कि एक मीटर के अंदर एक न्यूटन की फोर्स लगे उसे वन जूल कहते हैं, बस इतना आप लिख दोगे, ठीक है वैसे वो, ठीक है। हमें रिलेशन करना है जूल और अर्ग का, लेकिन ठीक है ना। तो देखो वन जूल कितना है हमारा, वन न्यूटन और वन मीटर। अब क्या हम इसको सी जी एस यूनिट में लिख दें, मज़ा आ जाएगा। वन जूल लिख देते हैं, ये कितना हो गया ten to the power five dyne. First chapter में ये रिलेशन किया था, एक न्यूटन को डाइन में किया था, कैसे हुआ। और एक मीटर में हमारे कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर, तो हम इसको टेन की पावर टू लिख देंगे। अब मल्टीप्लाई में हो तो क्या होगा, पावर हो जाएंगी हमारी ऐड, सिंपल है ना बिल्कुल, पावर ऐड होगी तो टेन की पावर कितनी आ गई, सेवन डाइन सेंटीमीटर। क्या ये हमारा डाइन सेंटीमीटर है? जी बिल्कुल है। अब इसी चीज़ को हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, डाइन इंटू सेंटीमीटर हमारा अर्ग होता है, इसलिए हम कहेंगे कि one joule equals ten to the power seven erg. ये था हमारा रिलेशन, बहुत आसान वे में समझाया है तीन चार लाइनों में। देखो यार इसमें मैं दस दस मिनट वेस्ट नहीं करूंगा आपके, ठीक है। जो पॉइंट्स छोटे हैं उनको छोटे तरीके से कराऊंगा, जो बड़े हैं जिनमें टाइम लगता है उनमें टाइम लगेगा। तो हमने एक पेज तो कर लिया है, अब हम सेकंड पेज करेंगे। क्या करेंगे, एनर्जी नहीं पावर करेंगे, फिर एनर्जी अगली वीडियो में होगी यार, ठीक है। तो पावर देख लेते हैं अब जल्दी से कैसे होगी। चार पार्ट्स हैं पावर के भी, अब कौन से हैं, फर्स्ट पार्ट देखते हैं सबसे पहले। ये रहा हमारा फर्स्ट पॉइंट के पावर हमारी एक स्केलर क्वांटिटी है और इसकी ऐसा यूनिट वॉट है, इसको भी हम डब्ल्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। आप कहोगे यार डब्ल्यू तो वर्क के लिए था, जी बिल्कुल, वर्क एक क्वांटिटी है, ठीक है, हमारे पास वर्क एक क्वांटिटी है, लेकिन उसकी यूनिट्स किस किसमें होती है हमारी, वर्क की यूनिट क्या थी, जूल थी, तो उसको हम जे से रिप्रेजेंट कर रहे थे आगे उसकी यूनिट को। इसी तरह पावर की यूनिट है जो वो है वॉट, डब्ल्यू, ठीक है। वॉट आप याद रखो, इसका इतना इंपॉर्टेंस नहीं है, उसका ज़्यादा है वैसे वर्क का, ठीक है, वो याद रखना है आपको। सेकंड पॉइंट देख लेते हैं जल्दी से। यार देखो इसकी डेफिनेशन लिख रहा हूँ मैं, वीडियो पॉज नहीं करूँगा मैं, देखो यार क्यों नहीं करूँगा, आप देखो बिल्कुल आसान लिखूंगा कि rate of doing of work, बस rate of doing of work, कि हम कितनी जल्दी वर्क कर रहे हैं, कितने यानी कि रेट कितना है, कितनी देर में हम काम करते हैं हमारा, उसको हम पावर कहते हैं। थर्ड पॉइंट हमारा है वो इम्पोर्टेंट होगा, क्यों, इसमें एक आपको क्वेश्चन भी देखने को मिलेगा।
तो देखो यार जिनको सेकंड पॉइंट समझ में नहीं आ रहा था यहाँ से आ जाएगा आप, ठीक है। देखो power spent by a source is measured as, कैसे मेजर होता है, amount of work done per second by the source. अब यार पावर का इससे फॉर्मूला यहाँ से बन जाएगा कि अमाउंट ऑफ क्या कर रहे हैं हम, अमाउंट ऑफ क्या है हमारी वर्क डन, तो डब्ल्यू, ठीक है, वॉट नहीं है, वर्क डन है, ठीक है। तो वर्क डन पर सेकंड मतलब टाइम की बात हो रही है, मतलब बाई में आ जाएगा हमारा टी, तो टी टाइम है हमारा, ठीक है, और डब्ल्यू हमारा वॉट है, तो ये किसके इक्वल आ रहा है हमारा पावर के, और यही हमारा फॉर्मूला है इसका। वर्क के लिए क्या था, एफ एस, एफ और डॉट एस कॉस थीटा था, ठीक है। पावर का क्या है, डब्ल्यू बाई टी, छोटा सा फॉर्मूला है यार, सेकंड पॉइंट इसमें समझ में आ गया होगा कैसे मेजर होती है पावर किसी भी सोर्स की, ठीक है। फोर्थ पॉइंट इसकी डिपेंडेंस पे होगा, पहले ही लिख देता हूँ यार मैं किस किस फैक्टर पे हमारी जो पावर है वो डिपेंड करती है यार। देखो फर्स्ट तो है हमारा फॉर्मूला, मैं से लिख रहा हूँ कि the amount of work done by the source, कितना वर्क कर रहा है हमारा उस पर, क्योंकि वर्क ज़्यादा होगा पावर ज़्यादा होगी, यही बात है ना, वर्क ज़्यादा पावर ज़्यादा, ठीक है। और अगर वर्क कम होगा टाइम ज़्यादा होगा तो पावर कम लगेगी यार, बेसिकली बेसिक सी बात है। तो देखो time taken T W T, formula से ही लिख रहा हूँ। और बताओ मुझे वर्क किया था हमने उसका एफ इंटू एस लिखा था, तो वर्क किस किस पे डिपेंड कर रहा था, एफ पे और एस पे। इसी तरह से जो हमारा पावर है वो किस किस पे डिपेंड कर रहा है, हमारा वर्क पे और किस पे, टाइम पे। बस सिंपल सी बात थी, चार पॉइंट थे छोटे छोटे। अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे चार, और फिर वीडियो को करेंगे ख़त्म। तो जो हमारा फर्स्ट पॉइंट है वो हमारा क्या है, फर्स्ट पॉइंट हमारा कि if one joule of work is done in one second the power spent is said to be one watt. यार ऑब्वियस सी बात है, देखो अगर हम यहाँ पर पावर की वैल्यू क्या होगी कि अगर हम वर्क को वन ले लें, टाइम को भी वन ले लें, तो ऑब्वियस सी बात है वन बाई वन कितना होता है, वन ही होता है, तो पावर कितनी आएगी, वन वॉट ही आएगी, यूनिट्स में लिख देंगे बस। तो यहाँ ये बात है, और इनका मैं शॉर्ट में क्यों लिख रहा हूँ आपको समझ में आ गया, इसका मैंने पूरा लिख दिया क्योंकि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो if one joule of work is done in one second the power spent is said to be one watt. बस यही था हमारा फर्स्ट पॉइंट। जल्दी से अब सेकंड पॉइंट खास नहीं है इतना यार। देखो सी जी एस यूनिट की बात होगी कि हमने पता है पावर की यूनिट है हमारी वॉट, सी जी एस यूनिट है इसकी erg per second, erg per second, इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं अर्ग सेकंड इनवर्स से। बस ये था एक छोटा सा सेकंड पॉइंट। अब हम क्या करेंगे, कुछ इधर से तो क्वांटिटीज़ को कंपेयर करेंगे, लेकिन एक थर्ड पॉइंट देख लो जल्दी से, एसआई यूनिट और सीजीएस यूनिट का रिलेशन। अब आप कहोगे यार सिर्फ चार पॉइंट्स और ये सब है फॉर पावर में अकेला, नहीं, एनर्जी में जो इसके और भी है ना, एनर्जी करेंगे सेकंड पार्ट में, और जो उसके साथ करेंगे ना कुछ थ्योरम्स वगैरह, उसमें इनके कंसेप्ट में और डीपनेस आ जाएगी और अच्छे से हम पावर को कर देंगे, फिनिश कर देंगे यार, ठीक है। सिलेबस की टेंशन तो आप मत ही लो, सारा चैप्टर करेंगे, ठीक है, कुछ नहीं छोड़ना इसमें से। तो रिलेशन क्या है हमारा कि वन वॉट है, आपको ये पता है कि ये होता है वन जूल पर सेकेंड, इसीलिए वन जूल कितना होता है, ten to the power seven erg, और सेकंड इनवर्स हमारा सेकंड इनवर्स ही रहेगा। तो हम कहेंगे कि one watt equals to ten to the power seven erg per second. ये था हमारा रिलेशन, बहुत आसान था। अब क्या करेंगे, कुछ क्वांटिटीज़ का कंपैरिजन जल्दी से। क्या है हमारी क्वांटिटीज़, एक किलो वाट में कितने होते हैं हमारे watt, ten to the power three watt, thousand है, एक किलो में हज़ार ही होते हैं ना, तो one kilo watt equals ten to the power three watt. Ten की पावर थ्री का मतलब थाउजेंड है, तीन जीरो है एक के आगे, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा एक एम डब्ल्यू मेगा, ठीक है, उसके बाद एक जी डब्ल्यू गीगा भी होगा हमारा, ठीक है, गीगा वाट। और ये कितने होते हैं हमारे, तो मेगा वाट होता है हमारा ten to the power six watt और वन गीगा वाट होता है हमारा ten to the power nine watt. ये तो
हो गया हमारा। अब हमारे पास कुछ स्मॉलर यूनिट्स आएंगी, जैसे सबसे पहले है हमारे पास वन मिली वॉट. अब ये कितना होगा, ten to the power minus three watt. और फिर आ जाता है एक माइक्रो वॉट, जिसको हम म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, वो कितना है हमारा ten to the power minus six watt. बस यही था स्मॉलर यूनिट्स का, इतना ही था, ठीक है। अब कुछ नोट्स की बात कर लेते हैं। अगर तो आपने नोट्स बना रखे हैं तो, तो वेल एंड गुड है यार, उससे अच्छा कुछ नहीं है। लेकिन अगर आपके पास नोट्स नहीं है, ठीक है, नोट्स आपके पास नहीं है, तो आप ये ऐड आएगी आगे, वो आप देख लेना, वहाँ से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी नोट्स से रिलेटेड।
कॉन्ग्रेचुलेशंस, अब तू भी टेंथ में हो गया, वो भी आईसीएसई बोर्ड।
थैंक यू. हाँ यार,
सुना मैंने नाइन्थ की साइंस में 99, वाह मेरे भी इतने ही थे बट टेंथ में, मगर तू तो इतना नहीं पढ़ता था।
तीनों में मिलाकर है।
क्या
ट्यूशन पे हर महीने चार सौ दिए अलग, सिर्फ तैतीस ही आए हर सब्जेक्ट।
सभी सब्जेक्ट्स में?
नहीं यार, बाकियों में तो कर लेते हैं, लेकिन फिलूजी, बिलूजी और केमिस्ट्री में दिक्कत है।
तेरा मतलब फिजिक्स, बायोलॉजी और केमिस्ट्री में?
टेंथ में फेल नहीं होना चाहता। तेरे तो अच्छे आए थे, बता दे कैसे।
भाई मैंने तो Mission90Class10 के नोट्स वाला पीडीएफ अनलॉक किया था।
क्या मतलब?
अरे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में गूगल फॉर्म का लिंक पिन किया हुआ है, उसे भरो, नोट्स लो। ऊपर से तेरे हर महीने ट्यूशन की हाफ प्राइस मतलब सिर्फ दो सौ रुपीज में पे करो इस यूपीआई आईडी पे और अपनी ईमेल आईडी पे एक दो चैप्टर नहीं पूरे सब्जेक्ट के नोट्स पाओ और ना ही किसी ट्यूशन की जरूरत, सिंपल।
सच में?
और इतना कम पड़े तो ये सुनो, अभी नोट्स अनलॉक करने पे टेलीग्राम पे उनका ऑफिशियल 24/7 सपोर्ट फ्री। और इन नोट्स के बेनिफिट स्क्रीन पे देख ले जो इन नोट्स को बाकियों से डिफरेंट बनाते हैं।
Thank you Sanjana.
थैंक यू छोड़, अभी मैंने तुझे ये बताया तो कूपन कोड के सेक्शन में मेरी यूपीआई आईडी डाल, मुझे भी बीस रुपए मिलेंगे।
हाँ वाह यार, मतलब जितने रेफर उतनी कमाई भी।
और क्या फ्री में थोड़ी बताऊंगी तुझे।
सही है यार, अभी लेता हूँ नोट्स। और दो फेलियर तो मेरे पास भी है, साहिल और आशीष।
कौन? यश?
चालीस रुपए तो इनके ही बन जाएंगे मेरे, और अभी और भी हैं।
हाँ हाँ बता दे उनको भी।